हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके की Class-10 में। इस सीरीज़ में हम कर रहे हैं इंडिया के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये सीरीज़ आपके लिए हेल्पफुल रहे। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर विजिट करें। जितने भी क्वेश्चन हम वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं वो पहले पूछे गए हैं एग्जाम में और आगे भी पूछे जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। अकबर ने जजिया नामक कर, जो कि गैर मुस्लिम जनता पर लगाया जाता था, किस वर्ष समाप्त करवाया था? तो ये 1564 ईस्वी में समाप्त कर दिया था। सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो ये हेग में है, हॉलैंड नीदरलैंड में स्थित। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना जून 1945 में की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कुल 15 न्यायाधीश होते हैं जो कि 9 वर्षों के लिए चुने जाते हैं और इन्हें फिर से भी चुना जा सकता है। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? भारत की पहली महिला राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू। ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। मीरा कुमारी कौन थी? मीरा कुमारी भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। सुचेता कृपलानी जो थे वो भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। इंदिरा गांधी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की महिला राज्यपाल बनी थी। सुचेता कृपलानी भी उत्तर प्रदेश की ही मुख्यमंत्री बनी थी। ये पॉइंट आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वास्को डी गामा भारत कब आया? वास्को डी गामा भारत में आया था 1498 में। ये एक पुर्तगाली थे जिन्होंने भारत की खोज की थी और समुद्र के रास्ते से भारत में सबसे पहले पहुंचने वाला यूरोपीय वास्को डी गामा ही थे। और ये सबसे पहले पहुंचे थे कालीकट केरला में। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था लाल बहादुर शास्त्री जी ने। महात्मा गांधी के दो प्रमुख नारे जो हैं, करो या मरो और भारत छोड़ो। अटल बिहारी वाजपेयी का नारा जय जवान जय किसान जय विज्ञान, ये अटल बिहारी वाजपेयी का नारा था। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन को देश में श्वेत क्रांति के जनक कहा जाता है। भारत में श्वेत क्रांति हुई थी 1970 में और ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस क्रांति के बाद देश जो दूध की कमी से जूझ रहा था वो दुनिया का सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन करने वाला देश बन गया था। जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई थी? जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी 1999 में।
जी ट्वेंटी का पूरा नाम है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। इसका कोई मुख्यालय या सचिवालय नहीं है। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का फैसला जो है ट्राइका से तय किया जाता है। मीन्स इसकी अध्यक्षता पहले किसने की थी, प्रेजेंट में कौन कर रहा है और आगे कौन करेगा, ये तीनों देश मिल के इसकी अध्यक्षता का फैसला करते हैं। 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता हमारे देश भारत ने की। कब हुई थी जी ट्वेंटी की मीटिंग? नाइन और टेन सितंबर को न्यू दिल्ली में। और इसके बाद हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ब्राज़ील के राष्ट्रपति को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का जिम्मा सौंप दिया था। 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन की थीम थी वसुधैव कुटुंबकम, जिसका अर्थ होता है विश्व एक परिवार है। मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो इंदौर को मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर कहा जाता है। इंदौर जो है सूती वस्त्र उद्योग का मुख्य केंद्र है, इसलिए इसको मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर कहा जाता है। अगर वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.